नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News, चंदन स्वामी के साथ। सावित्री जिंदल ने कांग्रेस से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। इससे कांग्रेस पार्टी को बहुत बड़ा झटका भी माना जा रहा है। इसके पीछे उनका कहना है कि वह अपने परिवार की सलाह से इस कदम को उठा रही हैं। वह हिसार क्षेत्र के लोगों के प्रतिनिधित्व के रूप में 10 वर्षों तक लगातार विधायक बनी रही हैं और हरियाणा सरकार में भी मंत्री के तौर पर काम किया है। उनकी नेटवर्थ के अनुसार सावित्री जिंदल की कुल संपत्ति लगभग 29.6 अरब डॉलर या क्या कह सकते हैं कि दो पॉइंट सैंतालीस लाख करोड़ भारतीय रुपया है। इससे वह भारत की सबसे अमीर महिला भी बनती हैं। दुनिया के टॉप अरबपतियों में वह छप्पनवें स्थान पर है। उनका राजनीतिक करियर भी काफी विशाल रहा है। सावित्री जिंदल ने 10 वर्षों तक हिसार निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया है। हरियाणा सरकार में मंत्री के रूप में भी काम किया है। उन्हें 2009 में हिसार से विधायक चुना गया था और उन्हें हरियाणा सरकार में कैबिनेट मंत्री के तौर पर भी काम किया है। ओपी जिंदल ग्रुप का कारोबार विभिन्न क्षेत्रों में फैला हुआ है, जैसे कि स्टील, एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर, सीमेंट, निवेश और पेंट। वह भारत, यह ग्रुप भारत के बाहर भी कई देशों में Business करता है। इसके अलावा उनके बेटे नवीन जिंदल भी राजनीतिक क्षेत्र में सक्रिय हैं और अब वे भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ Janta Darbar News पर। नमस्कार।